Good evening traders and आज का दिन काफ़ी अच्छा दिन रहा। जिस तरह से मार्केट आज गिरी है 500 पॉइंट्स उसने हमें डाउन साइड का मूव दिखाया। आरती इंडस्ट्रीज को आज के दिन में ट्रेड किया था। ये कुछ पॉइंट्स हैं जिस एक लेवल के नीचे हमने इस लेवल को आज के दिन ट्रेड किया था, आरती इंडस्ट्रीज को ट्रेड किया था और काफ़ी अच्छा इसके अंदर हमें एक मूव भी मिला। जैसे कि प्राइस में देखिए, जो लेवल अभी हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है, यहाँ से प्राइस के अंदर कुछ रिजेक्शंस दिख रहे हैं, जैसे कि ये एक पॉइंट डाउन साइड का, अगेन ये, ये कल वाले लेवल्स हैं और आज ही मार्केट सेम पॉइंट से डाउन साइड की तरफ गिरी है। और प्रीवियस करीब नाइन टू टेन डेज का शायद लो आरती इंडस्ट्रीज ने ब्रेक कर दिया था। मालूम नहीं था प्राइस इतना गिर जाएगा। अभी डे टाइम फ्रेम जब आप यहाँ पर देखेंगे तो ट्वेंटी फिफ्थ या ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई की कैंडल, जैसे ग्रीन वाली कैंडल के लो से हम आगे की तरफ ड्रॉ कर दें लेवल, तो ये भी एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। प्राइस जब तक इसके नीचे है ना, इसको अप से रेजिस्टेंस ही मिले, रिजेक्शंस ही मिले हैं, तो जिस वजह से और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है। देखिए जैसे कि इसे एक वी शेप को हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, V shape in the sense के ट्वेंटी फिफ्थ मई का ये जो लो पॉइंट है, यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ, और जब मार्केट अप में जाने के बाद में अगेन इस लो को ब्रेक जब इसने किया तब से नीचे की तरफ ही है। आज अगेन हमको यहाँ पर रेजिस्टेंस के पास मिल गया और हमने इसको ट्रेड कर दिया था। तो एक अच्छा मूव आरती इंडस्ट्रीज़ के अंदर हमको मिला और आज तो हमें लग रहा है किसी भी स्टॉक को सिलेक्ट करते हो तो उसके अंदर अच्छा ही मूव मिल जाता है। <laughs> लेकिन चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक हम लोग ओपन कर लेते हैं एंड टारगेट्स अच्छा देखते हैं। यहाँ पर ये वाले टारगेट अपने पॉइंट्स थे, जो स्विंग लो था हमारा, आज जहाँ पर हमने अपने टारगेट्स बुक किए हैं, तो एग्जैक्ट सेम लेवल पॉइंट्स हमारा टारगेट पॉइंट था। सो ओवरऑल जो आज का प्रॉफिट है, लीजिए पहले से ही ओपन है, sixteen thousand four hundred and thirty rupees का ओवरऑल हमारा आज का प्रॉफिट जो हमने आरती इंडस्ट्रीज से रन किया। सो यहाँ पर रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट, ठीक है, सिक्सटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का प्रॉफिट, एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। और अभी डे टाइम फ्रेम पर इसके अंदर देखेंगे, और आज इस स्टॉक अपने TELEGRAM CHANNEL पर भी हमने मॉर्निंग में शेयर कर दिया था और लिख दिया था कि हमें इसके अंदर आज के दिन शॉर्ट सेलिंग ही करनी। ऑर्डर बुक ओपन करते हैं एंड ऑर्डर बुक में ओवरऑल जो अपने प्रॉफिट्स हैं आज के तेरह हज़ार चार क्वांटिटीज़ के साथ हमने ये ऑर्डर अपना एग्जीक्यूट किया था और दो रुपये कुछ पैसे के स्टॉप लॉस हमारा आ रहा था। पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। सो बहुत स्मूथली सारा का सारा एग्जीक्यूशन आज के दिन हुआ। Seven one six point four zero जो कुछ पॉइंट्स थे यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ। और ये क्या हुआ, लीजिए स्क्रीन ही रुक गई है। <laughs> एक सेकेंड, ओके परफेक्ट। सो अभी चार्ट के ऊपर चलते हैं और चार्ट पर एक एक चीज़ समझने की कोशिश करेंगे, क्या एनालिसिस थी स्टॉक सिलेक्शन की, क्या प्रोसेस वगैरह थे और किस तरह से देखते हुए हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो सभी लेवल्स हमने यहाँ पर हाइड कर दिए, डिलीट कर दिए। चार्ट्स के ऊपर चलते हैं। Welcome to. देखिए आरती इंडस्ट्रीज के थ्रू एक कॉन्सेप्ट अभी हम आपको बताएंगे ना, उसको आप ध्यान से सुनना और अप्लाई करने की कोशिश करना अदर ट्रेड्स में जो दूसरे स्टॉक्स हैं। और सिर्फ यही नहीं, एक सिंपल Price Action के थ्रू हम इनको सबको हटा देते हैं, कोई भी मार्किंग अपने पास नहीं रखेंगे। देखिए एक पॉइंट, जैसे कि मेरा एक ही लेवल है, प्राइस मेरा हमारे इस लेवल के नीचे की तरफ ट्रेड कर रहा है इस तरह से यहाँ पर, और इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है, और फिर अचानक से यहाँ पर ब्रेकआउट आ गया है ना, ये ब्रेकआउट आ गया। ड्राइंग्स में कुछ गड़बड़ हो रहा है, जाने दीजिए उसको। अब वापस से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आ रहा है, और जिन पॉइंट्स को ब्रेक करके प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया था, मतलब यहाँ से ब्रेकआउट करके मार्केट मेरी ऊपर की दिशा में गई थी, और अप में जाने के बाद में अगेन नीचे की तरफ गिर गई, और गिरी है बट गिरने के बाद में इसके अंदर रिजेक्शंस देखने को मिल रहे हैं कि प्राइस जैसे ही हमारा हमारे लेवल से टच हो रहा है ना, इसको रिजेक्ट किया जा रहा है, एक इस तरह की रिजेक्शन। और अगेन मार्केट अप साइड की तरफ ऊपर में जाने के बाद में फिर से मार्केट हमारी नीचे की तरफ गिरी, और जैसे ही टकराई ना फिर से इसके अंदर रिजेक्शन देखने को मिल गया। जो रिजेक्शन हो रहे हैं एक तरह से ये रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट का काम करते हैं। और ये वाले भी पॉइंट्स जहां से मार्केट ऊपर की तरफ गई थी, ऊपर की दिशा में, हम लोग क्या कर सकते हैं ना, अगर मार्केट को ऊपर की तरफ जाना है तो चूंकि यहाँ से रिजेक्शन ले रही है बार बार, तो यहाँ से इसके ऊपर जाने के चांसेस हैं। और अगर मार्केट ने अपने इन सपोर्ट्स को ब्रेक कर दिया और हमें अगर कंफर्म किया कि अगर या मार्केट यहाँ से डाउन साइड की तरफ जा रही है या फिर सपोर्ट्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, तो हम यहाँ से एक ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। समझ में आना ना, बिल्कुल सिंपल वे में हम समझा रहे हैं आपको कि एक ये स्विंग बनता है डाउन साइड की तरफ और अगेन मार्केट ऊपर की दिशा में चली गई और फिर से नीचे की तरफ आई, यहाँ से इसको रिजेक्शन मिला, प्राइस में अप मूव यहाँ तक, अगेन नीचे की तरफ फिर से देखे रिजेक्शन, मतलब कि अगर ऊपर जाना तो ये यहीं से चली जाएगी, इसके नीचे नहीं आएगी। बट प्राइस अगर ब्रेक कर देता है तो वापस से प्राइस अपने पुराने लेवल्स के अंदर आ गई है। ऊपर की दिशा से जहां से मार्केट रिजेक्ट हो रही थी बार बार, अब यही इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेंगे। सेम चीज को, सेम कॉन्सेप्ट को आप आरती इंडस्ट्रीज के अंदर समझो। एक काम करते हैं, एंट्री स्टॉप लॉस वगैरह तो मालूम ही है आपको, इन सारे लेवल्स को हम डिलीट कर देते हैं। आप यहाँ पर आ जाए, ये कुछ पॉइंट्स हैं। मार्केट ने अप मूव दिखाने से पहले यहाँ पर एक हाई कैंडल बनाई थी हमारी, ये ग्रीन वाली कैंडल सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल। मार्केट हमारी हमारी सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल की कैंडल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ चली गई। अब देखिए ये ऊपर की दिशा में ट्रेवल कर रही है, कितने दिन से ये ऊपर की तरफ ट्रेवल कर रही है, 2021 से लगातार, और फिर से ही नीचे की तरफ आ गई। देख रहे हैं ना, जिस लेवल को ब्रेकआउट करके प्राइस अपसाइड की तरफ गया था और अगेन अब प्राइस हमारा उस लेवल को ब्रेकआउट करके नीचे की तरफ। क्लियर है, मतलब अगेन प्राइस हमारा हमारी इस कैंडल के पास में है। अब आ जाइए करंट मार्केट में, ये जो जोन बने यहाँ से देखिए मार्केट के अंदर क्या हो रहा है कि प्राइस रिजेक्शन दिखा रहा है, फिर से लो, फिर से रिजेक्शन। यहाँ पर देखिए हाई से ये एक लो rejection, again low, again rejection. Closing तो नहीं कर पा रहा है बट ये वाली जो कैंडल है ना इसने क्लोजिंग कर दी थर्ड ऑफ जून की कैंडल ने। हम क्या करेंगे ना, सिंपली थर्ड ऑफ जून की कैंडल को मार्क कर लेंगे। इसके बाद देखिए कि मार्केट किस तरह से रिजेक्ट हो रही है उस लेवल से, बार बार नीचे की तरफ गिर रही है।
एक ही कैंडल मार्क की और एक हमने क्या कहा था आपसे, ये वाली कैंडल ट्वेंटी फिफ्थ और ट्वेंटी सिक्स की वाली जो कैंडल है पिन बार, इसका लो देखिए मार्केट किस तरह से उसके नीचे रिजेक्ट हो रही है। जब जब मार्केट यहाँ पर आई रिजेक्ट हुई है। और आज के दिन भी प्राइस हमको जो मिला वो हमारी थर्ड ऑफ जून और ट्वेंटी सिक्स ऑफ मई की कैंडल की रेंज के अंदर मिल गया। क्लियर है ना? अब क्योंकि मार्केट अपने रेजिस्टेंस पॉइंट के नीचे, इसलिए हम क्या करेंगे, बाई तो करेंगे नहीं हम, भाई बाई तो तभी करेंगे ना जब प्राइस हमारा हमारे सपोर्ट के ऊपर होगा। सपोर्ट के ऊपर हो तो हम यहाँ से बाई कर लेंगे, और अगर सेलिंग करनी हो तो मतलब इसे पॉइंट से हम सेल कर, सेल आउट कर सकते हैं। देखिए रोज़ के रोज़ हम सेम चीज़ें अपलोड करते हैं, सेम चीज़ इन द सेंस कि प्राइस एक्शंस के पॉइंट ऑफ व्यू ही हैं ये एक तरह से, हम कैसे मार्केट को देख रहे हैं। अब आप इसको देख रहे हो तो आपके देखने का पर्पस क्या हो सकता है? ऐसा तो नहीं कि ये वीडियो देख लिया कल आप करोड़पति हो गए <laughs> ऐसा होगा नहीं। वीडियो देखने के बाद में कुछ कुछ चीज़ें थोड़ी बहुत समझ में आती हैं। अगर हम आपको मे भी कोशिश करते दस पॉइंट समझाने की, दस में से एक भी पॉइंट समझ में आ गया तो हेल्प होगी ना आपकी। इसी तरह से जब कंटिन्यूस आप वीडियोस देखोगे तो क्या होगा, धीरे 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 आप अपनी क्वालिटी मेंटेन करने की कोशिश करोगे। लोग क्या कहते हैं ना, मार्केट में गए buy sell buy sell buy sell start, शाम को देख रहे हैं बारह तेरह ऑर्डर लगे हुए हैं, आपका तो कुछ नहीं हुआ, वहां पर जो प्रॉफिट हुआ वो हुआ आपके ब्रोकर का। डिसाइड करना है ना, ब्रोकर के लिए आप काम करो या आप खुद के लिए काम कर रहे हो। खुद के लिए काम करो तो क्वांटिटी पर नहीं जाओगे आप, आप बीस ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करोगे, आप ढूंढोगे कि कोई अच्छा ट्रेड अच्छा सेटअप मिले जिससे कि एक दो ही ट्रेड हम एग्जीक्यूट करें दिन के, प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ करो, इनफ है, नहीं चाहिए और कुछ। ये चीज़ें आप समझने की कोशिश करोगे ना तो जिसका असर आपको आपके ट्रेड पर दिखाई देगा, लेकिन फोकस के साथ काम करना होगा। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से प्राइस के अंदर के मूवमेंट्स देखिए, यहाँ पर इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी होगी मेरी, या इंपॉर्टेंट पॉइंट हम बोल सकते हैं ये वाला हो गया थर्ड ऑफ जून की कैंडल। इसके बाद प्राइस को रीड करिए, किस तरह से हम लोग रीड कर सकते हैं। प्राइस ने ब्रेकआउट किया डाउन साइड की तरफ, इसके बाद में एक अप मूव, अगले दिन गैप अप हुआ और फिर से प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिर गया, फिर से अप मूव, एक गैप अप और प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ। अब यहाँ से हो क्या रहा है ना कि प्राइस अपने हाइज लगा रहा है, यहाँ पर हाइज, अगेन एक नया हाई, फिर से एक नया हाई और फिर एक नया हाई। अब देखिए मार्केट हाई तो लगा रहा है, बट हाई लगाते लगाते जैसे ही अपने रेजिस्टेंस पॉइंट तक पहुंचते इसको रिजेक्शन मिलता है, फिर से रेजिस्टेंस पॉइंट पर पहुंचा price, rejection, resistance point, rejection, और अगेन मार्केट हमारे एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पॉइंट पर है। आज के दिन हम क्या करते हैं, अगर हमको कंफर्मेशंस मिलते हैं इन पॉइंट्स के पास में तो क्या हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL पर हमने स्क्रीनशॉट शेयर किए थे कि किस तरह से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, मतलब इनके लेवल्स हमने ड्रॉ करके शेयर कर दिए थे। यहाँ पर कुछ नाइन फिफ्टीन के लोस के आसपास के एक लेवल प्रीवियस डेज के कैलकुलेट करके हमने शेयर किए थे कि इसके नीचे अगर मौका मिलता है तो शॉर्ट सेलिंग कर देना आप लोग। अच्छा खासा काफ़ी लोगों ने हमको स्क्रीनशॉट शेयर किए थे, अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया आज के दिन। आज तो आप कहीं से भी कुछ भी मार देते ना <laughs> प्रॉफिट में ही निकलते। तो ये सेटअप था हमारा डे टाइम फ्रेम का। अब यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए इस एक ग्रीन कैंडल का लो मेरे लिए एक सिग्निफाई पॉइंट बना, इस एक कैंडल के पास में हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और स्विंग हाई का स्टॉप लॉस बना। और प्रीवियस कुछ स्विंग्स थे जहां पर कि हमने अपने टारगेट्स बुक किए थे, कुछ ये वाले पॉइंट्स यहाँ पर देखिए क्या हुआ था, नहीं ये जो ग्रीन वाली रेड वाली कैंडल फॉर्म हुई थी सेवन ज़ीरो थ्री पॉइंट, मतलब इसके पास का जो एरिया बना हमारा एट ज़ीरो था शायद, सेवन ज़ीरो थ्री, हाँ ये वाला पॉइंट, ये अपना एग्जिट का पॉइंट बना। निकलने के बाद में मार्केट बेशक नीचे की तरफ गिरी है, लेकिन वो चल चुकी है, हम यहाँ पर निकल चुके थे। तो ये ओवरऑल अपना सेटअप था। स्टॉप लॉस, एंट्री टारगेट और डे टाइम फ्रेम की रीडिंग थोड़ा सा फोकस अगर आप करें, डे टाइम फ्रेम को अगर पढ़ना पकड़ना सीख जाते हो आप, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएंगे। तो thank you, good bye and अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के trading सेशन में, कोई अच्छा सा स्टॉक होगा तो कल अपने TELEGRAM CHANNEL पर हम आप लोगों को मॉर्निंग में अपडेट करें। Thank you और we will meet again.